Hello everyone, I am Rishabh and welcome to Digi Edushala. हमने UPPSC RO/ARO से संबंधित टेस्ट सीरीज़ कार्यक्रम स्टार्ट किया था। इसमें हमने GS world की सभी टेस्ट सीरीज़ कंप्लीट कर ली हैं और हमने PCS mantra की टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट की हैं। इसमें हमने टेस्ट एक और दो को कंप्लीट कर लिया है जो जीएस और हिंदी से संबंधित था। आज हम अपना टेस्ट नंबर तीन करेंगे। यह टेस्ट नंबर तीन हमारा जीएस से संबंधित होगा। यदि आपने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तब आप हमारी प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं और साथ ही यदि आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आते हैं और आप UPPSC या उत्तर प्रदेश से संबंधित किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तब आप हमारे YouTube channel Digi Edushala को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण सूचना, यदि आपको इस लेक्चर की या किसी अन्य सब्जेक्ट की पीडीएफ चाहिए तब आप हमारे telegram चैनल Digi Edushala को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों में ही पिन कर रखा है। चलिए शुरू करते हैं टेस्ट नंबर तीन। जब भी हम टेस्ट सीरीज़ कराएं तो आपको क्या करना चाहिए कि एक ओएमआर शीट या फिर एक रफ पेज पर खुद से ही हमारे सभी क्वेश्चन का जवाब देना चाहिए और लास्ट में उस टेस्ट सीरीज़ को एनालाइज करना चाहिए कि आप कितना स्कोर कर रहे हैं। इससे आपकी तैयारी भी बेहतर होगी और आपको इसका लाभ एग्ज़ाम में भी मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एक, एक सौर कलंक चक्र की प्रक्रिया लगभग कितने वर्षों में पूरी होती है? ए दस वर्ष, बी ग्यारह वर्ष, सी बारह वर्ष, डी तेरह वर्ष। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी ग्यारह वर्ष। सूर्य में जहाँ से सौर ज्वाला निकलती है वहाँ काले काले धब्बे दिखाई देते हैं जो सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग होते हैं। इन्हें ही हम सौर कलंक कहते हैं। इनके बनने और बिगड़ने की प्रक्रिया लगभग ग्यारह वर्षों में पूरी होती है। इस तरह ऑप्शन बी सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुध ग्रह के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए यह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। बी यह पृथ्वी से निकटतम ग्रह है। सी यह सूर्य की परिक्रमा अट्ठासी दिनों में पूरी कर लेता है। डी इसका तापांतर सभी ग्रहों से सबसे अधिक होता है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी यह पृथ्वी से निकटतम ग्रह है। यह हमारा सत्य नहीं है।
बुध सूर्य से निकटतम ग्रह है, जबकि पृथ्वी से निकटतम ग्रह की बात करें तो वह शुक्र है और बुध का एक दिन पृथ्वी के नब्बे दिनों के बराबर होता है। इस तरह ऑप्शन बी हमारा सत्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, उपसौर की स्थिति तीन जनवरी को होती है। दो, इसमें पृथ्वी सूर्य से निकटतम स्थिति में होती है। आपको बताना है कि कौन-कौन से कथन सही हैं। इसमें ऑप्शन एक और ऑप्शन दो दोनों ही कथन सत्य हैं, इसलिए विकल्प सी हमारा सत्य होगा। यह हमारी उपसौर की स्थिति है। यदि हम अपसौर की स्थिति की बात करें तो वो हमारी चार जुलाई को होती है और इस समय पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश मकर रेखा पर स्थित नहीं है? A Argentina, B Chile, C Brazil, D Sudan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सूडान। हमारी मकर रेखा अर्जेंटीना, चिली और ब्राज़ील तीनों से ही होकर गुजरती है, लेकिन यह सूडान से होकर नहीं गुजरती। इस तरह विकल्प डी हमारा सत्य नहीं है। यदि आप इस ज्योग्राफी की कंप्लीट टेस्ट सीरीज़ को करेंगे तब आपकी लगभग आधी ज्योग्राफी, जिसमें इंडियन और वर्ल्ड दोनों ही ज्योग्राफी का रिवीजन हो जाएगा। यदि आपको ज्योग्राफी का बेसिक भी आता है तब आप इस टेस्ट सीरीज़ को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन, इसमें 140 क्वेश्चन बहुत ही सरल भाषा में दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जलसंधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर है? ए डोवर जलसंधि, बी कुक जलसंधि, सी डेविस जलसंधि, डी बेरिंग जलसंधि। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी बेरिंग जलसंधि। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री याम्योत्तर के लगभग साथ-साथ निर्धारित की गई है। यह बेरिंग जलसंधि के लगभग समांतर है। बेरिंग जलसंधि बेरिंग सागर और चुक्ची सागर को आपस में जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निचले क्रस्ट और ऊपरी मेंटल के बीच की असंबद्धता कहलाती है। ए मोह असंबद्धता, B Gutenberg, C Lehmann, D Raapti. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए निचले क्रस्ट और ऊपरी मेंटल के बीच की असंबद्धता मोह असंबद्धता कहलाती है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सूर्य से पृथ्वी की औसतन दूरी लगभग 15 करोड़ किलोमीटर है। दो, सूर्य से आने वाला प्रकाश पृथ्वी की सतह पर लगभग आठ मिनट में पहुँचता है। तीन, चंद्रमा से आने वाला प्रकाश पृथ्वी तक लगभग 2.4 सेकंड में पहुँचता है। आपको बताना है कि कौन-कौन से कथन सही हैं। इसमें ऑप्शन ए, कथन एक और कथन दो दोनों ही सत्य हैं, लेकिन चंद्रमा से आने वाला प्रकाश पृथ्वी तक 2.4 सेकंड में नहीं बल्कि 1.2 सेकंड में ही पहुँच जाता है। वहीं सूर्य से पृथ्वी की औसतन दूरी जो कि पंद्रह करोड़ पंद्रह करोड़ किलोमीटर है और इसका प्रकाश पृथ्वी तक आने में लगभग आठ मिनट बीस सेकंड का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। A oxygen, B silicon, C manganese, D nickel. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व ऑक्सीजन है। यह लगभग छियालीस परसेंट पाया जाता है। नेक्स्ट है, जानवरों, वनस्पतियों और सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? ए आग्नेय चट्टानों में, बी अवसादी चट्टानों में, सी कायांतरित चट्टानों में, डी अधिवतलीय चट्टानों में। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी अवसादी चट्टानों में। जानवरों, वनस्पति और सूक्ष्म जीवों के अवशेष अवसादी प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं। आग्नेय तथा रूपांतरित चट्टानों के अपरदन एवं निक्षेपण के फलस्वरूप जो चट्टानें हमें प्राप्त होती हैं उन्हें हम अवसादी चट्टानें कहते हैं। यह परतदार चट्टानें होती हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, पाँच डिग्री नॉर्थ से पाँच डिग्री साउथ अक्षांश के बीच का भूमध्य रेखीय प्रदेश कहा जाता है। दो, यहाँ ग्लोब का सर्वाधिक तापमान पाया जाता है। तीन, यहाँ सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र स्थित है। आपको बताना है कौन-कौन से हमारे कथन सही हैं। इसमें ऑप्शन ए अर्थात केवल एक कथन सही है, लेकिन कथन दो और कथन तीन गलत हैं। पाँच डिग्री नॉर्थ से पाँच डिग्री साउथ अक्षांशों के बीच का क्षेत्र भूमध्य रेखीय प्रदेश कहलाता है। यहाँ वर्ष भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, इस कारण यहाँ का तापमान सर्वाधिक पा-, पाया जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर होने वाली वर्षा की अत्यधिक मात्रा तथा बादलों के घिरे रहने के कारण धरातल को सूर्यताप की अपेक्षाकृत कम मात्रा ही मिल पाती है, इसलिए ग्लोब का सर्वाधिक तापमान यहाँ पर नहीं बल्कि अन्य जगहों पर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पार्थिव ऊष्मा की वायुमंडल से धरातलीय सतह को पुनः वापस करने वाली विकिरण की प्रक्रिया कहलाती है। ए अनुलोम विकिरण, बी प्रतिलोम विकिरण, सी लघु तरंगीय विकिरण, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी प्रतिलोम विकिरण। पार्थिव ऊष्मा की वायुमंडल से धरातलीय को पुनः वापस करने वाली विकिरण की प्रक्रिया को हम प्रतिलोम विकिरण के नाम से जानते हैं। इस प्रक्रिया के द्वारा पृथ्वी की सतह एवं निचले वायुमंडल का तापमान अधिक बना रहता है। इसे ही हम हरित गृह प्रभाव के नाम से भी जानते हैं। इस तरह विकल्प बी हमारा सत्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी सतह अधिकतम एल्बिडो उत्पन्न करती है? ए वन आच्छादित सतह, बी मेघ आच्छादन, सी मरुस्थल, डी हिम आच्छादित सतह। इसका सही उत्तर है विकल्प डी हिम आच्छादित सतह। अधिकतम एल्बिडो हमारी हिम आच्छादित सतह प्राप्त करती है। किसी सतह पर कुल प्राप्त सौर ऊर्जा को जिस अनुपात में परावर्तन हो जाता है उसे ही हम एल्बिडो कहते हैं। पृथ्वी का औसत एल्बिडो लगभग 30% माना जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की आर्द्रता सर्वाधिक होती है? ए भूमध्यरेखीय प्रदेश की, बी उपोष्ण उच्च दाब क्षेत्र की, सी उपोष्ण निम्न दाब क्षेत्र की, डी ध्रुवीय क्षेत्र की। इसका सही उत्तर है विकल्प ए भूमध्य रेखीय प्रदेश की। भूमध्य रेखा पर वर्ष भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, जिसके कारण लगभग प्रतिदिन ही यहाँ कुछ ना कुछ वर्षा हो जाती है। यही कारण है कि भूमध्य रेखा और इसके आसपास के क्षेत्रों में आर्द्रता की सर्वाधिक मात्रा देखी जाती है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर आर्द्रता की मात्रा में कमी आती है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट है, भूमध्य रेखीय वर्षा पेटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपको इसमें असत्य कथन की पहचान करनी है। इसमें ऑप्शन बी यहाँ केवल संवहनीय वर्षा होती है, यह हमारा गलत कथन है, क्योंकि यहाँ संवहनीय वर्षा के साथ साथ पर्वतीय वर्षा भी होती है। बाकी हमारे ऑप्शन ए, सी और डी तीनों ही सत्य हैं, लेकिन हमारा ऑप्शन बी गलत है। ऑप्शन ए, इसका विस्तार भूमध्य रेखा के दोनों ओर 10 डिग्री अक्षांश रेखाओं के बीच में है। ऑप्शन सी, यहाँ वर्षा की मात्रा 175 से 200 सेंटीमीटर तक अंकित की जाती है। और ऑप्शन डी, यह प्रदेश अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट, इटली की जलवायु को निम्नलिखित में से किस वर्गीकरण के अंतर्गत रखा जाता है? ए सवाना जलवायु, बी शीतोष्ण जलवायु, सी उष्ण मानसूनी जलवायु, डी भूमध्य सागरीय जलवायु। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, इटली की जलवायु को भूमध्य भूमध्य सागरीय जलवायु के अंतर्गत रखा जाता है। इस प्रकार की जलवायु 30 डिग्री से 45 डिग्री अक्षांशों के बीच भूमध्य सागरीय प्रदेश एवं महाद्वीपों के पश्चिमी तट पर पाई जाती है। इस तरह ऑप्शन डी हमारा सत्य है। नेक्स्ट, पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई धारा निम्न में से किस महासागर से संबंधित है? ए अटलांटिक महासागर, बी हिंद महासागर, सी प्रशांत महासागर, डी आर्कटिक महासागर। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी प्रशांत महासागर। पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई धारा जो कि हमारी प्रशांत महासागर से संबंधित है। पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई धारा को new new South Wales New South Wales की धारा भी कहते हैं। यह ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर प्रवाहित एक गर्म जलधारा है जिसका संबंध प्रशांत महासागर से है। वहीं हम पश्चिमी ऑस्ट्रेलियाई धारा की बात करें तो यह एक ठंडी जलधारा है जिसका संबंध हिंद महासागर से है। इस तरह ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी भू आकृति पवन की निक्षेपण क्रिया से बनती है? ए बरखान, बी बजादा, सी ड्रमलिन, डी बालुका। इसका सही उत्तर है सी ड्रमलिन। पवन की निक्षेपण क्रिया के परिणाम स्वरूप बरखान, लोयस, बजादा और बालुका स्तूप आदि का निर्माण होता है। उपयुक्त में से मशरूम रॉक पवन के अपरदन क्रिया के फलस्वरूप बनती है, जबकि ड्रमलिन हिमनद के द्वारा उत्पन्न निक्षेपात स्थल स्वरूप है। इस तरह विकल्प सी हमारा सत्य है। नेक्स्ट है, कार्स्ट स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। ए हिमनद के द्वारा, बी प्रवाही जल के द्वारा, सी पवन के द्वारा, डी भूमिगत जल के द्वारा। इसका सही उत्तर होगा विकल्प डी, कार्स्ट स्थलाकृतियों का निर्माण भूमिगत जल के द्वारा होता है। धरातल के नीचे चट्टानों को छिद्र और दरारों में स्थित जल को भूमिगत जल कहते हैं। इनके अपरदन की क्रिया से निर्मित स्थलाकृतियां जिन्हें हम कार्स्ट स्थलाकृतियां कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब नदियां अपरदन प्रक्रिया के द्वारा अपने आधार तल को प्राप्त कर लेती हैं तो वे किस प्रकार के मैदान का निर्माण करती हैं? ए पटल विरूपणी मैदान, बी संप्राय मैदान, सी कार्स्ट मैदान, डी लोयस मैदान। इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी संप्रदाय संप्राय मैदान।
जब नदियाँ अपरदन प्रक्रिया द्वारा अपने आधार तल को प्राप्त कर लेती हैं तो संपूर्ण भाग एक विस्तृत मैदान में बदल जाता है, जिसे हम संप्रदाय मैदान कहते हैं। यदि हम इसके उदाहरण की बात करें तो मिसिसिपी बेसिन का ऊपरी भाग और भारत की अरावली क्षेत्र की पहाड़ियाँ इसका उदाहरण हैं। नेक्स्ट है, ज्वालामुखी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, लावा में सिलिका की मात्रा कम होने पर उद्गार प्रायः शांत होते हैं। दो, हवाईयन तुल्य ज्वालामुखी सर्वाधिक विनाशकारी होते हैं। तीन, हवाईयन ज्वालामुखी में लावा की प्रकृति क्षारीय होती है। आपको बताना है कि इनमें कौन से कथन सही हैं। इसमें विकल्प सी एक और तीन सत्य हैं, लेकिन हवाई तुल्य ज्वालामुखी सर्वाधिक विनाशकारी नहीं होती हैं, जबकि पीलियन तुल्य ज्वालामुखी को सर्वाधिक विनाशकारी ज्वालामुखी के रूप से रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी से प्रभावित क्षेत्र है? ए मध्य महाद्वीपीय पेटी, बी परिप्रशांत महासागरीय मेखला, सी मध्य अटलांटिक मेखला, डी अंतराप्लेटीय ज्वालामुखी क्षेत्र। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी परिप्रशांत महासागरीय मेखला, जो कि विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी से प्रभावित क्षेत्र है। विश्व के ज्वालामुखियों का लगभग दो तिहाई भाग प्रशांत महासागर के दोनों तटीय भागों, द्वीप, चापों एवं समुद्री द्वीपों के सहारे पाया जाता है। इसे प्रशांत महासागर का अग्नि विलय या फिर पैसिफिक रिंग भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप आने से पूर्व वायुमंडल में निम्नलिखित में से किस गैस की मात्रा में वृद्धि हो जाती है? A helium, B radon, C xenon, D krypton. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रेडॉन। भूकंप आने से पूर्व वायुमंडल में रेडॉन गैस की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। जिस स्थान से भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती हैं उसे हम भूकंप मूल के नाम से जानते हैं। इसी के साथ जहां सबसे पहले भूकंपीय लहरों का अनुभव किया जाता है उसे हम भूकंपीय केंद्र कहते हैं। यह छोटे-छोटे क्वेश्चंस आपके फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के रूप में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जो क्वेश्चन में डायरेक्ट ऐसे ही पूछे जाते हैं, इसलिए आप इन्हें विशेष तौर पर याद रखिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भूकंप की तीव्रता का मापन रिक्टर स्केल पर किया जाता है। दो, वह स्थान जहां पर भूकंप का अनुभव सबसे पहले किया जाता है उसे भूकंपीय केंद्र कहते हैं। देखिए, अभी हमने यह पढ़ा था और यह बिल्कुल एज it is ऐसे ही उतर के इसमें आ गया।
अब बताइए आप कि इसका यह सही उत्तर होगा या नहीं। हमारा पहला है, भूकंप की तीव्रता का मापन रिक्टर स्केल पर किया जाता है। यह हमारा सत्य कथन है और दूसरा अभी अभी हमने ऊपर पढ़ा ही है, तो हमारा दूसरा भी सत्य कथन है। इस तरह हमारे दोनों ही कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सुनामी मूल रूप से ज्वारीय तरंगें होती हैं। दो, सुनामी शब्द जापानी भाषा का शब्द है। आपको बताना है कौन से कथन सत्य हैं। इसमें ऑप्शन बी केवल दो सत्य है, सुनामी शब्द जापानी भाषा का शब्द है। ऑप्शन एक गलत है क्योंकि यह ज्वारीय तरंगों से इसका कोई संबंध नहीं होता, यह समुद्री लहरों से संबंधित होती हैं। इस तरह हमारा एक गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी उष्ण महासागरीय जलधारा है? A Kuril, B Canary, C Labrador, D Gulf Stream. इसका सही उत्तर है option D Gulf Stream. Gulf Stream एक उष्ण महासागरीय जलधारा है, इसे यूरोप का गर्म कंबल भी कहते हैं। गल्फ स्ट्रीम अटलांटिक महासागर से प्रभावित होती है। नेक्स्ट है, जानवरों, वनस्पतियों और सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? ए आग्नेय प्रकार की चट्टानों में, बी अवसादी चट्टानों में, सी कायांतरित चट्टानों में, डी अधिवितलीय चट्टानों में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अवसादी चट्टानों में। जानवरों, वनस्पतियां और सूक्ष्म जीवों के अवशेष हमारे अवसादी प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं। यह परतदार चट्टानें होती हैं। नेक्स्ट है, प्रवालों के समुचित विकास के लिए कितना औसत तापमान की आवश्यकता होती है? ए दस से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, बी पंद्रह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड, सी बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, डी पच्चीस से तीस डिग्री सेंटीग्रेड। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड की हमें आवश्यकता होती है प्रवालों के समुचित विकास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषुवत रेखा से ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर महासागरीय जल के औसत तापमान में ऑप्शन ए वृद्धि होती है, ऑप्शन बी कमी आती है, ऑप्शन सी पहले वृद्धि फिर कमी होती है, ऑप्शन डी पहले कमी फिर वृद्धि होती है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कमी आती है। विषुवत रेखा से ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर महासागरीय जल के औसत तापमान में कमी आती है और इस कमी का तापमान कारण यह है क्योंकि ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर सूर्य की किरणों का तिरछापन बढ़ता जाता है और वहीं विषुवत रेखा पर सूर्य वर्ष भर लंबवत चमकता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाए जाने वाले मेघ हैं? ए पक्षाभ स्तरीय, बी पक्षाभ मेघ, सी उच्च स्तरीय, डी उच्च कपासी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, सर्वाधिक ऊंचाई पर पाए जाने वाले मेघ जो कि पक्षाभ मेघ हैं। बादलों के वर्गीकरण के अनुसार पक्षाभ मेघ आसमान में सबसे अधिक ऊंचाई पर सफ़ेद रेशम की भांति कोमल एवं छितराए हुए होते हैं। यह कणों से बने हुए होते हैं और प्रायः वर्षा नहीं होती है। चक्रवात के आगमन के क्रम में सबसे पहले यही मेघ मेघ दिखाई देते हैं, इसलिए इन्हें चक्रवात के आगमन का सूचक भी माना जाता है। नेक्स्ट, उत्तरी गोलार्ध में ध्रुवीय पवनों की दिशा होती है। ए उत्तर से पूर्व, उत्तर पूर्व से दक्षिण पूर्व, बी दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम, सी दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व, डी उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, उत्तरी गोलार्ध में ध्रुवीय पवनों की दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, महासागरीय जल की सतह का औसत दैनिक तापमान तापांतर 10 डिग्री सेंटीग्रेड या इससे कम होता है। दो, सागरीय जल का उच्चतम वार्षिक तापमान जून में तथा न्यूनतम तापमान दिसंबर माह में अंकित किया जाता है। आपको बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। इसमें ऑप्शन ए केवल एक सत्य है, लेकिन दूसरा कथन हमारा असत्य है, क्योंकि क्योंकि सागरीय जल का उच्चतम वार्षिक तापमान अगस्त माह में तथा न्यूनतम तापमान फरवरी माह में अंकित किया जाता है। नेक्स्ट है, किस महासागर की औसत लवणता सर्वाधिक है? ए हिंद महासागर, बी प्रशांत महासागर, सी आर्कटिक महासागर, डी अटलांटिक महासागर। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर की औसत लवणता सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट, महासागरीय जल की लवणता से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, महासागरीय या सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत पृथ्वी है। दो, जिस स्थान या जगह पर तापक्रम अधिक रहता है और वाष्पीकरण अधिक होता है वहाँ पर लवणता भी अधिक होती है। तीन, नदियों के मुहाने वाले भागों में लवणता कम पाई जाती है। आपको बताना है कि उपयुक्त कथनों के आधार पर कौन-कौन से विकल्प सही हैं। इसमें विकल्प एक, विकल्प दो और विकल्प तीन तीनों ही हमारे सत्य हैं। इस तरह ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, सूर्य की बाह्य सतह से निकलने वाली ऊर्जा को कहते हैं। A proton, B neutron, C photon, D उन उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी, सूर्य की बाह्य सतह से निकलने वाली ऊर्जा जिसे हम फोटॉन कहते हैं। नेक्स्ट, महासागरीय जल का वह सीमा क्षेत्र जहां तापमान में तीव्र गिरावट आती है उसे क्या कहा जाता है? A hypoline, B zero line, C thermocline, D उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी, महासागरीय जल की वह सीमा जहां तापमान में तीव्र गिरावट आती है उसे हम थर्मोक्लाइन कहते हैं। नेक्स्ट, पृथ्वी के पृष्ठ पर प्राप्त होने वाली ऊर्जा का अधिकतम अंश किस रूप में आता है? ए दीर्घ तरंगीय दीर्घ तरंग दैर्ध्य के रूप में, बी लघु तरंग दैर्ध्य के रूप में, सी मध्यम तरंग दैर्ध्य के रूप में, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी, लघु तरंग दैर्ध्य के रूप में। पृथ्वी के पृष्ठ पर प्राप्त होने वाली सौर ऊर्जा का अधिकतम अंश हमें लघु तरंग दैर्ध्य के रूप में प्राप्त होता है। इसे हम इंसोलेशन अर्थात इंटर सोलर रेडिएशन भी कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? इसमें विकल्प डी, समुद्र का क्वथनांक सामान्य जल से निम्न ही रहता है, यह हमारा गलत है। इसके अलावा कथन ए, महासागरों का उच्चतम तापमान सदैव ऊपरी सतह पर होता है, सही है। दो बी, हमारा सामान्यतः गहराई के साथ साथ तापमान में कमी होने लगती है, यह भी हमारा कथन सही है। सी, सामान्य रूप से सागरीय लवणता को प्रति हजार ग्राम जल की मात्रा में स्थित लवणता की मात्रा जीरो प्रतिशत रूप के रूप के रूप में दर्शाया जाता है, यह भी सत्य है। इसके अलावा विकल्प डी हमारा असत्य है। नेक्स्ट है, ग्लोब पर वायुदाब की कुल कितनी पेटियां पाई जाती हैं? ए चार, बी पाँच, सी छः, डी सात। इसका सही उत्तर होगा विकल्प डी, ग्लोब पर वायुदाब की कुल सात पाट पेटियां पाई जाती हैं। इन सात पेटियों की बात करें तो इसमें ध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी, उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी, विषुवत रेखीय निम्न वायुदाब पेटी, उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी और ध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी पाई जाती हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? आपको असत्य कथन की पहचान करनी है। ए, फेरल ने हवाओं की दिशा से संबंधित अपने मत का प्रतिपादन कोरियोलिस बल के आधार पर किया था। बी, जिस दिशा में हवाएँ प्रायः वर्ष भर चला करती हैं उन्हें स्थायी पवन कहते हैं। सी, पवनें उच्च वायुदाब क्षेत्रों से निम्न वायुदाब क्षेत्रों की तरफ चलती हैं। डी, फेरल के नियम के अनुसार धरातल पर स्वतंत्र रूप से चलने वाली सभी हवाएँ पृथ्वी की गति के कारण उत्तरी गोलार्ध में बाईं ओर और तथा दक्षिणी गोलार्ध में दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं। आपको बताना है कौन सा कथन असत्य है। इसमें हमारा विकल्प डी जो कि असत्य है, क्योंकि इसमें उत्तरी गोलार्ध में हवाएँ दाईं ओर, वहीं दक्षिणी गोलार्ध में हवाएँ बाहिनी ओर मुड़ जाती हैं। नेक्स्ट है, किन हवाओं के कारण तटीय भागों की जलवायु पर समकारी प्रभाव होता है? ए, स्थलीय समीर, बी, सागरीय समीर, सी, पर्वतीय पवनें, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, स्थलीय समीर। स्थलीय हवाओं के कारण तटीय भागों की जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है। इन्हीं कारणों से तटीय भागों में न अधिक ठंडी पड़ती है और ना ही अधिक गर्मी पड़ती है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? आपको एक तरफ पवने और दूसरी तरफ उनके क्षेत्र दिए हैं। सिरोको गिनी से, विली विली ऑस्ट्रेलिया से, फॉन स्विट्जरलैंड से और ब्लिजर्ड कनाडा से संबंधित है। आपको बताना है कि कौन सुमेलित नहीं है। इसमें ऑप्शन ए सिरोको जो कि गिनी से संबंधित नहीं है। सिरोको सहारा मरुस्थल में उत्तरी अफ्रीका, सिसली तथा दक्षिणी इटली से गुजरने वाली शुष्क हवाएँ हैं। इस तरह हमारा ए विकल्प गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु के जिस ता, तापमान पर जल अपनी गैसीय अवस्था से तरल या ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है कहलाता है। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी, ओसांक। वायु के जिस तापमान पर जल अपनी गैसीय अवस्था से तरल अवस्था या ठोस में परिवर्तित होता है ओसांक कहलाता है। ओसांक पर वायु संतृप्त हो जाती है और उसकी सापेक्ष आर्द्रता हंड्रेड प्रतिशत हो जाती है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र पर पूरे वर्ष वर्षा होती है? ए भूमध्यरेखीय तथा समशीतोष्ण प्रदेशों में, बी उष्णकटिबंधीय प्रदेश तथा ध्रुवीय क्षेत्रों में, सी केवल ध्रुवीय क्षेत्रों में, डी विकल्प एक और बी दोनों ही सही हैं। इसमें हमारा ए विकल्प सत्य है। भूमध्य रेखीय तथा समशीतोष्ण प्रदेशों में पूरे वर्ष भर वर्षा होती है। नेक्स्ट है, किस प्रकार के मेघ के कारण आकाश दूधिया रंग का दिखाई पड़ने लगता है? ए पक्षाभ मेघ, बी पक्षाभ कपासी मेघ, सी पक्षाभ स्तरीय मेघ, डी वर्षा स्तरीय मेघ। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी पक्षाभ स्तरीय मेघ। इन्हीं मेघों के कारण हमारा आकाश दूधिया रंग का दिखाई देने लगता है। नेक्स्ट है, कर्क तथा मकर रेखाओं के मध्य उत्पन्न चक्रवातों को किस नाम से जाना जाता है? ए उष्णकटिबंधीय चक्रवात, बी शीतोष्ण चक्रवात, सी शीत शीतवाताग्र, डी उपयुक्त सभी। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए उष्णकटिबंधीय चक्रवात। कर्क तथा मकर रेखा के मध्य उत्पन्न चक्रवात को उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम से जाना जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात में समरूपता नहीं होती है, यह ग्रीष्मकाल में उत्पन्न होते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात के केंद्र में वायुदाब बहुत कम होता है और इन चक्रवातों में आकार में पर्याप्त अंतर भी होता है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य है। नेक्स्ट है, रूर प्रदेश किस खनिज के लिए विश्व प्रसिद्ध है? ए कोयला, बी लोहा, सी तांबा, डी अभ्रक। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए कोयला। रूर जो कि जर्मनी में स्थित है, जहां रूर एक प्रकार की नदी है और यह जर्मनी का प्रमुख कोयला खनन क्षेत्र है। नेक्स्ट है, चिक्विकामाटा चिली किस खनिज के लिए विश्व प्रसिद्ध है? ए प्राकृतिक गैस, बी कोयला, सी तांबा, डी बॉक्साइट। इसका सही उत्तर है विकल्प सी चिक्विकमाटा चिली, जो कि हमारे तांबे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूक्रेन का क्रिवॉय राग तथा ब्राजील का मिनास जेराइस प्रांत किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? ए लौह अयस्क के लिए, बी पोत निर्माण के लिए, सी यूरेनियम उत्पादन के लिए, डी डेयरी उत्पादन के लिए। इसका सही उत्तर है विकल्प ए लौह अयस्क के लिए यूक्रेन का क्रिवॉय राग तथा ब्राजील का मिनास जेराइस प्रांत जाने जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी मार्ग को यूरोपीय व्यापार की जीवन रेखा के रूप की संज्ञा दी जाती है? ए डैन्यूब नदी, बी पो नदी, सी वोल्गा नदी, डी राइन नदी। इसका सही उत्तर है विकल्प डी राइन नदी। यूरोप का सबसे प्रमुख जलमार्ग राइन नदी मार्ग है। राइन नदी को यूरोपीय व्यापार की जीवन रेखा के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, विश्व में रेल मार्गों का सर्वाधिक घनत्व किस क्षेत्र में पाया जाता है? एक पश्चिमी यूरोप, दो उत्तरी अमेरिका, तीन दक्षिणी एशिया, चार दक्षिणी अमेरिका। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, एक और दो। पश्चिमी यूरोप और उत्तरी अमेरिका में विश्व में रेल मार्गों का सर्वाधिक घनत्व पाया जाता है और संसार में सर्वाधिक रेल मार्ग संयुक्त राज्य अमेरिका में पाया जाता है। यदि हम विश्व के सबसे लंबे रेल मार्ग की बात करें तो यह ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है। इसकी कुल लंबाई बाल्टिक सागर पर स्थित सेंट पीटर्सबर्ग से प्रशांत के तट पर स्थित व्लादिवोस्तोक तक 9322 किलोमीटर है। नेक्स्ट है, किर्गिज जनजाति मुख्य रूप से किस क्षेत्र में पाई जाती है? A Ukraine, B Kyrgyzstan, C Afghanistan, D Iraq. इसका सही उत्तर है विकल्प बी किर्गिज जनजाति, जो कि किर्गिस्तान में पाई जाती है। यह मंगोल प्रजाति है जो ऋतु प्रवास करती है और इनका मुख्य व्यवसाय पशुपालन होता है। नेक्स्ट है, कालाहारी मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाने वाली मुख्य जनजाति है। A Maasai, B Maori, C Bushman, D Pygmy. इसका सही उत्तर है विकल्प सी बुशमैन। बुशमैन काला मरुस्थल में पाई जाती है। यह प्राय नग्न रहते हैं। बुशमैन लोगों का मुख्य व्यवसाय आखेट तथा जंगली वनस्पतियों को एकत्रित करना है। यहाँ आखेट का अर्थ शिकार से है। नेक्स्ट है, जापान का मैनचेस्टर की उपमा किसे दी गई है? ए क्योटो को, बी ओसाका को, सी नागोया को, डी योकोहामा को। इसका सही उत्तर है विकल्प बी ओसाका को। जापान औद्योगिक औद्योगिक रूप से एक विकसित राष्ट्र है। यहाँ पर बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं। यहाँ मौजूद ओसाका शहर को जापान का मैनचेस्टर की उपमा दी जाती है क्योंकि ओसाका में सूती वस्त्र का उत्पादन मुख्य रूप से किया जाता है। इसी कारण इसे पूर्व का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस शहर को विश्व इस्पात की राजधानी भी कहा जाता है? A Detroit, B Tokyo, C Montreal, डी पीट्सबर्ग। इसका सही उत्तर है विकल्प डी पीट्सबर्ग। संयुक्त राज्य अमेरिका के पीट्सबर्ग को विश्व इस्पात की राजधानी कहा जाता है। वहीं शिकागो और डेट्रॉयट क्रमशः मांस प्रसंस्करण एवं मोटर कार उद्योग के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। वहीं जापान का टोक्यो शहर मोटर वाहन उद्योग, इलेक्ट्रॉनिक्स तथा जलयान निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, लौह इस्पात के लिए विश्व प्रसिद्ध लारेन क्षेत्र किस देश में स्थित है? ए फ्रांस, बी जर्मनी, सी संयुक्त राज्य अमेरिका, डी कनाडा। इसका सही उत्तर है विश्व प्रसिद्ध लारेन क्षेत्र जो कि फ्रांस में स्थित है। फ्रांस का पेरिस औद्योगिक क्षेत्र है जो अंतर्राष्ट्रीय फैशन डिजाइनिंग के लिए भी विश्व प्रसिद्ध है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट है, गेहूं की सबसे बड़ी मंडी किस देश में स्थित है? ए चीन, बी भारत, सी फ्रांस, डी संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका सही उत्तर है गेहूं की सबसे बड़ी मंडी संयुक्त राज्य अमेरिका में अवस्थित है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के शिकागो शहर में अवस्थित है। इसके अलावा शिकागा शिकागो संयुक्त राज्य अमेरिका का एक विख्यात शहर है जो विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन और सुअर मांस का भी सबसे बड़ा उत्पादन करता है। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका का सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? ए शिकागो में, बी सैन फ्रांसिस्को में, सी न्यूयॉर्क में, डी वॉशिंगटन डीसी में। इसका सही उत्तर है विकल्प बी, संयुक्त राज्य अमेरिका का सिलिकॉन वैली जो कि सैन फ्रांसिस्को में अवस्थित है। नेक्स्ट, विश्व का लगभग 90% चावल किस क्षेत्र में होता है? ए पश्चिमी यूरोप में, बी संयुक्त राज्य अमेरिका एवं मध्य अमेरिका में, सी पूर्वी चीन में, डी दक्षिण पूर्वी एशिया में। इसका सही उत्तर है विकल्प डी, दक्षिणी पूर्वी एशिया में विश्व का लगभग 90% चावल क्षेत्र इसी क्षेत्र में होता है। चावल एशिया का सर्वप्रमुख खाद्य फसल है। इसी कारण एशियाई संस्कृति को चावल संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। चावल उष्ण आर्द्र जलवायु का पौधा है जिसकी कृषि सबसे अधिक मानसूनी जलवायु वाले देशों में की जाती है। इसीलिए विश्व का लगभग 90% चावल दक्षिणी पूर्वी एशिया क्षेत्रों में होता है। यदि हम अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान की बात करें जो कि हमारा फिलीपींस में अवस्थित है, वहीं राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो कि हमारा कटक में अवस्थित है।
नेक्स्ट, गेहूं, चावल, मूंगफली तथा गन्ने के वैश्विक उत्पादन में द्वितीय स्थान किसका है? ए भारत, बी चीन, सी संयुक्त राज्य अमेरिका, डी ऑस्ट्रेलिया। इसका सही उत्तर है विकल्प ए भारत। गेहूं, चावल, मूंगफली तथा गन्ने के वैश्विक उत्पादन में भारत का स्थान द्वितीय है। वहीं गेहूं, चावल और मूंगफली के वैश्विक उत्पादन में यदि प्रथम स्थान की बात करें तो वह चीन का है, जबकि गन्ने के वैश्विक उत्पादन में प्रथम स्थान ब्राजील का है। नेक्स्ट, यह मृदा अधिक तापमान एवं कम वर्षा वाले क्षेत्रों में होती है तथा इसमें ह्यूमस की मात्रा कम एवं प्रकृति में क्षारीय मृदा कहलाती है। ए दोमट मिट्टी, बी लैटेराइट मृदा, सी मरुस्थलीय मृदा और डी कपासी मृदा। इसका सही उत्तर है विकल्प सी मरुस्थलीय मृदा। मरुस्थलीय मृदा अधिक तापमान एवं कम वर्षा वाले क्षेत्रों में होती है तथा इसमें ह्यूमस की बिल्कुल ही कम मात्रा होती है, अतः यह मृदा उपजाऊ होती है। नेक्स्ट है, बहुत छोटी जोतों के साथ दो या तीन फसलें और भली भांति उन्नत पशुपालन किस प्रकार की कृषि का गुण है? ए निर्वाह कृषि, बी स्थानांतरित कृषि, सी वाणिज्यिक कृषि, डी गहन कृषि। इसका सही उत्तर है विकल्प डी गहन कृषि। गहन कृषि वैसे क्षेत्रों में की जाती है जहां अत्यधिक जनसंख्या के कारण हमारे जोतों का आकार छोटा होता है। इसमें भूमि प्रत्येक इकाई पर अधिक मात्रा में पूंजी एवं श्रम का उपयोग करके एक निश्चित समय में अवधि में फसलों का अधिकतम संभव उत्पादन किया जाता है। अर्थात छोटी जगह में हम ज़्यादा से ज़्यादा फसल उत्पादित करते हैं जिससे हम अधिक जनसंख्या का पोषण पालन कर सकें। नेक्स्ट है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? A Mount McKinley, B Mount Aconcagua, C Kilimanjaro, D Atlas. इसका सही उत्तर है विकल्प बी माउंट एकांकागुआ, जो कि हमारा दक्षिण अमेरिका में सर्वोच्च शिखर है। यह एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है और यह अर्जेंटीना में अवस्थित है। यदि हम माउंट मैकिनले की बात करें तो यह हमारा उत्तरी अमेरिका का सर्वोच्च शिखर है जो अलास्का में स्थित है। और किलिमंजारो, किलिमंजारो जो कि दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर है, यह हमारा तंजानिया में अवस्थित है।
इस तरह विकल्प बी हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट है, दस्त ए कबीर और दस्त ए लुट नामक मरुस्थल किस देश में स्थित है? A Iran, B Iraq, C Saudi Arab, D Pakistan. इसका सही उत्तर है विकल्प ए ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश लाल सागर से सीमा नहीं बनाता है? A Saudi Arab, B Yemen, C Djibouti, D Libya. इसका सही उत्तर है विकल्प डी लीबिया। लाल सागर से निम्नलिखित देश सीमा बनाते हैं। इसमें सऊदी अरब, यमन, मिस्र, सूडान, इरिट्रिया और जिबूती शामिल हैं। इसमें हमारा लीबिया शामिल नहीं है। नेक्स्ट है, यूराल और वोल्गा नदी किस सागर में आकर गिरती है? ए काला सागर, बी भूमध्य सागर, सी कैस्पियन सागर, डी लाल सागर। इसका सही उत्तर है विकल्प सी कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर यूरोप को और एशिया की सीमा पर अवस्थित है। यूराल और वोल्गा नदियाँ कैस्पियन सागर में ही आकर गिरती हैं। यह विश्व में खारे पानी की सबसे बड़ी झील भी है। कैस्पियन सागर से निम्नलिखित देशों की सीमाएँ मिलती हैं। इसमें रूस, ईरान, अजरबैजान, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान शामिल हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? आपको एक तरफ शहर और दूसरी तरफ उनसे संबंधित नदियाँ दी हैं। आपको बताना है कि इनमें कौन सा सुमेलित नहीं है। बगदाद टिग्रिस नदी, बॉन राइन नदी, न्यूयॉर्क हडसन नदी, वियना। वियना जो कि हमारी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, यह स्वान नदी नहीं बल्कि डैन्यूब नदी से संबंधित है। वहीं ऑस्ट्रेलिया का पर्थ शहर जो हमारा स्वान नदी से संबंधित है। इस तरह विकल्प डी हमारा असत्य होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में स्थित घास का मैदान है। दो, यह एक उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है। आपको बताना है उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है। इसमें कथन ए, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में स्थित घास का मैदान है, सत्य है, लेकिन कथन दो असत्य है क्योंकि यह एक उष्णकटिबंधीय नहीं बल्कि शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। इसलिए ऑप्शन ए हमारा सत्य होगा।
नेक्स्ट, बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से कौन सी नहर जोड़ती है? ए पनामा नहर, बी स्वेज नहर, सी कील नहर, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी, बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से कील नहर जोड़ती है। वहीं पनामा नहर जो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है और स्वेज नहर जो कि भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। इस तरह हमने अपनी तीनों ही नहरें कंप्लीट कर ली। हमने अपनी पूरी टेस्ट सीरीज़ में सभी ऑप्शनों को विस्तार से डिस्कस किया है। इससे आपको क्वेश्चन के आंसर के साथ-साथ और भी इंफॉर्मेटिव जानकारी प्राप्त होगी जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से जापान के द्वीपों को उत्तर से दक्षिण सही क्रम में कौन सा है? ए होन्शू, होक्काइडो, शिकोकू और क्यूशू। बी होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू। इसमें हमारा विकल्प बी होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू सत्य है। यह जापान के द्वीपों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम है। और इसमें सबसे बड़ा द्वीप की बात करें तो हमारा होन्शू द्वीप जो कि जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। वहीं जापान को हम सूर्यदेव का देश भी कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश मध्य एशिया का भाग नहीं है? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान। इसमें विकल्प सी अफगानिस्तान जो कि हमारा मध्य एशिया का भाग नहीं है। मध्य एशिया में निम्नलिखित देश शामिल किए जाते हैं। इसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान शामिल हैं। यदि हम दक्षिण एशिया की बात करें तो दक्षिण एशिया में अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका और मालदीव को शामिल किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी जलसंधि भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है? ए डेनमार्क की जलसंधि, बी जिब्राल्टर की जलसंधि, C North Channel, D Dover जलसंधि। इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी जिब्राल्टर जलसंधि स्पेन और मोरक्को को अलग करती है, जबकि भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। वहीं डोवर जलसंधि की बात करें तो यह इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करती है, जबकि इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ती है। डेनमार्क जलसंधि यह ग्रीनलैंड को आइसलैंड से अलग करती है तथा उत्तरी अटलांटिक एवं आर्कटिक महासागर को जोड़ती है। और हम नॉर्थ चैनल की बात करें तो यह आयरलैंड को इंग्लैंड से अलग करता है, जबकि आयरिश सागर और अटलांटिक सागर को जोड़ता है। इस तरह विकल्प बी हमारा सही उत्तर है। बाकी भी हमने ऑप्शंस अपने सॉल्व कर लिए हैं। नेक्स्ट है, कांगो नदी कौन सी रेखा को दो बार काटती है? ए मकर रेखा, बी विषुवत रेखा, सी कर्क रेखा, डी विषुवत व कर्क दोनों। इसका सही उत्तर है विकल्प बी विषुवत रेखा। कांगो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है। यह अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। नेक्स्ट है, रेड इंडियंस, एस्किमो, इन्यूइट तथा अलूटस आदि किस महाद्वीप के मूल निवासी हैं? ए उत्तरी America, B Asia, C Africa, D Australia. इसका सही उत्तर है विकल्प ए उत्तरी अमेरिका। इसमें आपने रेड इंडियंस का नाम हिस्ट्री पढ़ते हुए काफ़ी बार सुना होगा, इसलिए आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते थे कि इसका सही उत्तर हमारा उत्तरी अमेरिका होगा। वहीं एस्किमो जो कि सर्दी में बर्फ़ का घर बनाकर रहते हैं, जिसे हम इग्लू कहते हैं। नेक्स्ट, दक्षिण अमेरिका के स्थलबद्ध देश कौन-कौन से हैं? ए बोलीविया और उरुग्वे, बी उरुग्वे और पराग्वे, सी बोलीविया और पराग्वे, डी बोलीविया और गुयाना। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी बोलीविया और पराग्वे, जो कि हमारी हमारी दक्षिण अमेरिका के स्थलबद्ध देश हैं। नेक्स्ट, किम्बरले का पठार कहाँ स्थित है? ए ऑस्ट्रेलिया में, बी अफ्रीका में, सी यूरोप में, डी दक्षिण अमेरिका में। इसका सही उत्तर है विकल्प ए किम्बरले का पठार ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। जबकि हम किम्बरले की खान की बात करें तो यह हमारी दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, जो हीरे के लिए विश्व प्रसिद्ध भी है। नेक्स्ट, न्यूजीलैंड के उत्तरी द्वीप और दक्षिणी द्वीप को कौन सी संधि अलग करती है? A Torres, B Bass, C Cook, D Hundas. इसका सही उत्तर है विकल्प सी न्यूजीलैंड के उत्तरी द्वीप और दक्षिणी द्वीप को कुक जल संधि अलग करती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? आपको एक तरफ देश और दूसरी तरफ उनसे संबंधित उनकी राजधानी दी है। आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। इसमें चिली। चिली की राजधानी क्यूटो नहीं होकर सैंटियागो चिली की राजधानी है। वहीं क्यूटो की बात करें जो कि इक्वाडोर की राजधानी है। इस तरह विकल्प डी हमारा सुमेलित नहीं होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की सबसे कम सीमा संलग्न है? A Myanmar, B Nepal, C Pakistan, D चीन। इसका सही उत्तर है विकल्प ए म्यांमार। म्यांमार के साथ भारत की कुल 1643 किलोमीटर सीमा साझा होती है। यदि हम ऑप्शन की बात करें, इन चार ऑप्शन में म्यांमार हमारा ऑप्शन है जिसमें भारत सबसे कम सीमा साझा करता है। यदि हम संपूर्ण बात करें तब भारत हमारी सबसे अधिक सीमा बांग्लादेश के साथ जो कि चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर और वहीं सबसे कम सीमा अफगानिस्तान के साथ जो कि 106 किलोमीटर सीमा साझा करता है। इसके अलावा हम चीन की बात करें तो चीन तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर, पाकिस्तान तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर, नेपाल सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, भूटान छः सौ निन्यानवे किलोमीटर भारत की साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। इस तरह विकल्प ए हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश का क्षेत्रफल भारत से अधिक नहीं है? ए संयुक्त राज्य America, B Brazil, C Australia, D Argentina. इसका सही उत्तर है विकल्प डी अर्जेंटीना। यह क्वेश्चन आपने लगभग काफ़ी बार पढ़ रखा होगा कि भारत क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। यदि हम इससे पहले छह देशों की बात करें तो सबसे बड़ा रूस, उसके बाद चीन, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका, उसके बाद कनाडा, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और सातवें नंबर पर हमारे प्यारे भारत का स्थान आता है। इस तरह विकल्प डी हमारा असत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के आधार पर सर्वाधिक विस्तृत केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? ए अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, B Jammu Kashmir, C Ladakh, D राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र। इसमें हमारा विकल्प सी जो कि सत्य है। क्षेत्रफल के आधार पर लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश जो कि सबसे बड़ा है। यदि हम दूसरे स्थान पे बात करें तो हमारा दूसरे स्थान पर जम्मू कश्मीर का नंबर स्थान आता है। नेक्स्ट है, जीरो लाइन किस राज्य की बांग्लादेश के साथ सीमा निर्धारित करती है? A Tripura, B Paschim Bengal, C Mizoram, D Assam. इसका सही उत्तर है विकल्प ए त्रिपुरा। जीरो लाइन जो कि बांग्लादेश और त्रिपुरा के मध्य सीमा निर्धारित करती है। भारत के पांच राज्य जिसमें पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम शामिल हैं, इनके साथ बांग्लादेश अपनी सीमा साझा करता है। जीरो लाइन जो कि त्रिपुरा तथा बांग्लादेश की सीमा के बीच अवस्थित है। नेक्स्ट है, भारत के तटीय मैदानों के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? आपको असत्य कथन की पहचान करनी है। इसमें हमारा विकल्प डी जो कि असत्य है। पश्चिमी तटीय मैदान की अपेक्षा पूर्वी तटीय मैदान कम कटे फिटे होने के कारण पश्चिमी तट की तुलना में पूर्वी तट प्राकृतिक बंदरगाहों की संख्या कम है। यह विकल्प हमारा असत्य है। इसके अलावा तीनों ही कथन हमारे सत्य हैं। नेक्स्ट है, कालक्रमानुसार शैल क्रमों का सही क्रम क्या होगा? कालक्रमानुसार शैल क्रमों का सही क्रम सबसे पहले हमारी आर्कियन क्रम की चट्टानें आईं, उसके बाद धारावाड़ क्रम, उसके बाद कुडप्पा और सबसे लास्ट विंध्य है। इस तरह विकल्प डी हमारा सत्य होगा। आर्कियन, धारावाड़, कुडप्पा और विंध्यन प्रकार की शैल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा घास का मैदान जम्मू कश्मीर में स्थित है? A Bugyal, B Ukhrul, C Khajjar, D उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा विकल्प डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। जम्मू कश्मीर में स्थित इनमें से कोई सा भी नहीं होगा। भारत में जम्मू कश्मीर में पाए जाने वाले शीतोष्ण घास के मैदान को हम मग्र कहते हैं। वहीं उत्तराखंड में इन्हें बुग्याल या पयाल कहा जाता है, खज्जर हिमाचल प्रदेश में कहते हैं तथा उखरूल मणिपुर राज्य में कहते हैं। इस तरह हमारा विकल्प डी सत्य होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए खीरगंगा उत्तराखंड में, बी अरावली महाराष्ट्र में, सी अत्रि ओडिशा में, डी जकरेम मेघालय में। इसका सही उत्तर है खीरगंगा। खीरगंगा उष्ण जल स्रोत हिमाचल प्रदेश की पार्वती घाटी में स्थित है। इस तरह यह हमारा गलत है, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश आएगा, बाकी अन्य तीन सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? A Diamer Jammu and Kashmir, B Chhoti Shigri Himachal Pradesh, C Zemu Sikkim, D Namik Ladakh. इसका सही उत्तर होगा विकल्प डी नामिक। नामिक ग्लेशियर उत्तराखंड के कुमाऊं गढ़वाल रेंज में स्थित है। यह हमारा लद्दाख नहीं बल्कि उत्तराखंड में अवस्थित है। इस तरह विकल्प डी हमारा सत्य होगा।
नेक्स्ट, उत्तर भारत के विशाल मैदान के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसमें आपको असत्य कथन की पहचान करनी है। इसमें विकल्प डी, उत्तर भारत के मैदान की चौड़ाई पश्चिम से पूरब की ओर जाने पर बढ़ती है, यह कथन हमारा गलत है, क्योंकि उत्तर भारत के मैदान की चौड़ाई पश्चिम से पूरब की ओर जाने पर कम हो जाती है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए। इसमें भारत के जलप्रपात और उनकी अवस्थिति दी है। इसमें हमारा पहला है दूधसागर। दूधसागर जो कि गोवा में अवस्थित है। उसके बाद बरकाना, बरकाना कर्नाटक में, खंदादार जो कि उड़ीसा में और पलानी हिमाचल प्रदेश में। इस तरह हमारा विकल्प चार, एक, दो और तीन सही सुमेलित होगा, विकल्प ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमालय पर्वत श्रेणी में अवस्थित है? एक चुरिया मुरिया पहाड़ियाँ, बी दो डुडवा श्रेणी, तीन चो ओयू, चार कटचल। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, एक, दो और तीन, यह तीनों ही पहाड़ियाँ हमारी हिमालय में अवस्थित हैं। वहीं कटचल जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित पहाड़ी है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट, भारत के पूर्वी घाट श्रृंखला की उत्पत्ति किस काल में हुई है? A pre Cambrian, B Hercynian, C Caledonian, D Alpine. इसका सही उत्तर है विकल्प सी कैलेडोनियन। भारत के पूर्वी घाट श्रृंखला की उत्पत्ति कैलेडोनियन काल में हुई है। नेक्स्ट, खनिज संभाव्यता की दृष्टि से भारत का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भौमिकीय क्रम कौन सा है? इसमें विकल्प सी धारावाड़। आर्कियन क्रम की प्राथमिक चट्टानों के अपरदन एवं निक्षेपण से धारावाड़ क्रम की परतदार चट्टानों का निर्माण हुआ है। यह चट्टान भारत में पाई गई पाई जाने वाली चट्टानों में आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण चट्टानें हैं। देश, देश की लगभग सभी प्रमुख धातुएं इन्हीं चट्टानों में पाई जाती हैं। इस तरह विकल्प सी हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट है, मेन बाउंड्री फॉल्ट किन पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य स्थित है? ए ट्रांस और वृहद हिमालय, बी वृहद हिमालय और लघु हिमालय, सी लघु हिमालय और शिवालिक, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प सी, हमारे लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच में मेन बाउंड्री फॉल्ट है। वहीं यदि हम वृहद हिमालय और लघु हिमालय की बात करें तो इसके बीच में मेन सेंट्रल थ्रस्ट है। इस तरह विकल्प सी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पठार छोटा नागपुर पठार का हिस्सा नहीं है? ए रांची का पठार, बी देव देवगढ़ पठार, सी पलामू उच्च भूमि, डी हजारीबाग पठार। इसका सही उत्तर है विकल्प बी देवगढ़ पठार। यह विंध्याचल और बघेलखंड पठार का हिस्सा है। इस तरह विकल्प बी सत्य होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? इसमें अलकनंदा और मंदाकिनी कर्णप्रयाग में मिलती हैं। यह हमारा कथन गलत है, ऑप्शन बी, क्योंकि अलकनंदा और मंदाकिनी कर्णप्रयाग नहीं बल्कि रुद्रप्रयाग में मिलती हैं। इसके अलावा हमारा कथन ए, भगीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग में मिलती हैं, सत्य है। केदारनाथ मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है, यह भी सत्य है। और मंदाकिनी नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है, यह भी सत्य है। नेक्स्ट, गंगा नदी में बाएँ से मिलने वाली सहायक नदियों में पूर्व से सबसे अंतिम में कौन सी नदी मिलती है? A Kosi, B Mahananda, C Son, D Gandak. इसका सही उत्तर है विकल्प बी महानंदा। गंगा नदी में बाएँ से मिलने वाली सहायक नदियों में पूर्व से सबसे अंत में जो नदी मिलती है वह हमारी महानंदा नदी है। गंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड के गौमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से है। नेक्स्ट, भारतीय प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के बारे में कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन बी, इनकी ढाल प्रवणता बहुत अधिक है क्योंकि यह आधार तल को प्राप्त कर चुके हैं। यह कथन हमारा असत्य है क्योंकि प्रायद्वीप नदियों की हिमालय की तुलना से अधिक पुरानी नदियां हैं। यह पुराणावस्था को प्राप्त कर चुकी हैं। इन नदियों की ढाल प्रवणता अत्यंत कम हो चुकी है। यह नदियां आधार तल को प्राप्त कर चुकी हैं। इनके मार्ग लगभग निश्चित हो चुके हैं और इन नदियों में विसर्पों का अभाव पाया जाता है। ये नदियां वर्ष भर अधिक जल पर निर्भर नहीं रहती, इसलिए ग्रीष्म ऋतु में ये नदियां सूख भी जाती हैं। यह हमारी प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की नदियों की विशेषता है। इस तरह विकल्प भी हमारा असत्य भी है।
नेक्स्ट, शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वनस्पति क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा कितनी पाई जाती है? ए 50 सेंटीमीटर से कम, बी 50 से 100 सेंटीमीटर, सी 100 से 200 सेंटीमीटर, डी 200 सेंटीमीटर से अधिक। इसका सही उत्तर है विकल्प ए 50 सेंटीमीटर से कम। शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वनस्पति क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा 50 सेंटीमीटर से भी कम पाई जाती है। नेक्स्ट है, क्या कारण है कि मुंबई और कोंकण तट के निवासी तापमान की विषमता और ऋतु परिवर्तन का अनुभव नहीं करते हैं? इसका सही उत्तर है विकल्प सी, समुद्र समकारी जलवायु के कारण मुंबई और कोंकण तट के निवासी तापमान की विषमता और ऋतु परिवर्तन का अनुभव नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट, भारत किस जलवायु कटिबंध में स्थित है? ए केवल शीतोष्ण कटिबंध में, बी केवल उष्ण कटिबंध में, सी शीतोष्ण और उष्ण दोनों कटिबंध में, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प सी, भारत हमारा शीतोष्ण और उष्ण दोनों ही कटिबंधों में स्थित है। कर्क रेखा भारत के पश्चिम से पूर्व दिशा में मध्य से गुजरती है। इसके उत्तर में शीतोष्ण कटिबंध तथा दक्षिण भाग में उष्ण कटिबंध पाया जाता है। नेक्स्ट, अत्यधिक तीव्र गति से चलने वाले पवन प्रवाह या जेट स्ट्रीम वायुमंडल के कौन से मंडल में पाए जाते हैं? ए क्षोभ मंडल में, बी समताप मंडल में, सी मध्य मंडल में, डी आयन मंडल में। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, अत्यधिक तीव्र गति से चलने वाले पवन प्रवाह जेट स्ट्रीम जो कि हमारे क्षोभ मंडल में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, शीतकाल में सूर्य किस तिथि को मकर रेखा पर लंबवत चमकता है? इसका सही उत्तर है विकल्प डी 22 दिसंबर। शीतकाल में सूर्य मकर रेखा पर 22 दिसंबर को लंबवत चमकता है, जिस कारण उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल तथा दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्मकाल होता है। नेक्स्ट, उत्तरी पश्चिमी भारत में शीत ऋतु में वर्षा किस कारण होती है? ए पश्चिमी विक्षोभ के कारण, बी दक्षिणी पश्चिमी मानसून के कारण, सी स्थलीय पवनों के कारण, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, पश्चिमी विक्षोभ के कारण उत्तरी पश्चिमी भारत में शीत ऋतु में भी वर्षा होती है। नेक्स्ट, भारत में औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है?
ए पचहत्तर से 110 सेंटीमीटर, बी 112 से 115 सेंटीमीटर, सी 115 से 150 सेंटीमीटर, डी 150 से 200 सेंटीमीटर। इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी। भारत में औसत औसत वार्षिक वार्षिक वर्षा जो कि 112 से 115 सेंटीमीटर के बीच में होती है, लेकिन विभिन्न क्षेत्रों में वार्षिक वर्षा में विविधता भी पाई जाती है। सबसे अधिक वर्षा पश्चिमी तट, पश्चिमी घाट, उत्तर पूर्व के उप हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय की पहाड़ियों पर होती है। यहाँ बरसात में 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा हो जाती है। और खासी और जयंतिया पहाड़ियों की बात करें तो यहाँ वर्षा लगभग 1000 सेंटीमीटर से भी अधिक हो जाती है। इस तरह विकल्प सी हमारा सत्य है। नेक्स्ट, कौन सी मिट्टी सूखने पर गहरी दरारें उत्पन्न हो जाती हैं? ए जलोढ़ मिट्टी, बी लाल मिट्टी, सी लेटेराइट मिट्टी, डी काली मिट्टी। इसका सही उत्तर है विकल्प डी काली मिट्टी। काली मिट्टी की जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है, अतः यह जल से संतृप्त होने पर बहुत चिपचिपी हो जाती हैं तथा सूखने पर इनमें गहरी दरारें भी उत्पन्न हो जाती हैं। इस कारण से स्वतः जुताई वाली मृदा भी काली मिट्टी को कहा जाता है। यदि काली मिट्टी के अन्य नामों की बात करें तो इन्हें रेगुर, करेल, काली कपास मिट्टी आदि नामों से भी जाना जाता है। और इनके स्थान की बात करें तो यह महाराष्ट्र में सर्वाधिक, इसके अलावा पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु क्षेत्रों में या फिर दक्कन लावा वाले बेसाल्ट अपक्षय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इनमें लोहा, चूना, कैल्शियम, पोटाश, एल्युमिनियम आदि की प्रधानता होती है। वहीं नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा जैविक पदार्थों की कमी होती है। इस तरह विकल्प डी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, मृदा के कौन से स्तर को जल संचयन क्षेत्र भी कहा जाता है? ए ओ स्तर को, बी स्तर ए को, सी स्तर बी को, डी स्तर सी को। इसका सही उत्तर है विकल्प सी। यह मृदा का तीसरा स्तर होता है। इसके ऊपर स्तर ए और सबसे ऊपर स्तर ओ होता है। इस तरह विकल्प सी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हिमालय में ऊंचाई पर जाने पर वनों के प्रकार बदलते जाते हैं। दो, हिमालय पर 1500 मीटर की ऊंचाई तक सदाबहार वन पाए जाते हैं। आपको बताना है कौन सा कथन सत्य है। इसमें कथन ए और कथन दो दोनों ही सत्य हैं। नेक्स्ट, तांबे की प्राप्ति किस क्रम की चट्टानों से होती है? A Dharwad, B Archaean, C Deccan, D Vindhyan. इसका सही उत्तर है विकल्प ए, तांबे की प्राप्ति हमारी धारावाड़ प्राप्त प्रकार की चट्टानों से होती है। भारत में तांबे के भंडार की दृष्टि से राजस्थान शीर्ष स्थान पर तथा उत्पादन की दृष्टि से बात करें तो मध्य प्रदेश शीर्ष स्थान पर है। तांबे के उत्पादन एवं भंडारण की दृष्टि से राजस्थान का झुंझुनू जिला और मध्य प्रदेश का बालाघाट एवं झारखंड की सिंहभूमि जिला महत्वपूर्ण है। इस तरह विकल्प ए हमारा सत्य है। नेक्स्ट, आर्कियन चट्टानों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? आपको असत्य कथन की पहचान करनी है। इसमें हमारा विकल्प बी, आर्कियन चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं, यह असत्य है। आर्कियन चट्टानें प्राचीनतम और मूलभूत चट्टानें हैं। इनका निर्माण जीवों के पहले हुआ था, अतः इनमें जीवाश्म नहीं पाया जाता है। इस तरह विकल्प बी असत्य है। नेक्स्ट, छोटा नागपुर खनिज पेटी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका मुख्य विस्तार झारखंड, उड़ीसा तथा पश्चिम बंगाल में है। दो, यह पेटी नीस एवं ग्रेनाइट शैलों से युक्त है। तीन, यह यहाँ देश का लगभग पिछहत्तर प्रतिशत लौह अयस्क पाया जाता है। आपको बताना है कौन सा कथन इसमें सत्य है। इसमें विकल्प ए अर्थात कथन एक और कथन दो दोनों ही सत्य हैं, लेकिन कथन तीन असत्य है, क्योंकि यहाँ देश का पिछहत्तर प्रतिशत नहीं बल्कि नब्बे प्रतिशत लौह अयस्क पाया जाता है छोटा नागपुर खनिज पेटी से संबंधित क्षेत्रों में। नेक्स्ट, भारत की लौह इस्पात पेटी निम्न में से किसे कहा जाता है? ए छोटा नागपुर खनिज पेटी, बी मध्यवर्ती खनिज पेटी, सी दक्षिण पेटी, डी उत्तर पश्चिम पेटी। इसका सही उत्तर है विकल्प ए छोटा नागपुर खनिज पेटी। इसे भारत की लौह इस्पात पेटी के रूप में भी जाना जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि भारत के अधिकांश लौह इस्पात कारखाने, जैसे कि ये सभी आपने नाम सुने ही होंगे, बोकारो हो गया, दुर्गापुर हो गया, जमशेदपुर या फिर राउरकेला हो गया, यह सभी हमारे छोटा नागपुर खनिज पेटी में ही अवस्थित हैं। इस तरह इसे भारत में लौह इस्पात की पेटी के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, खेतड़ी की खान निम्न में से किस खनिज से संबंधित है? ए लौह अयस्क, बी कोयला, सी तांबा, डी एल्युमिनियम। इसका सही उत्तर है विकल्प सी खेतड़ी की खान, जो कि तांबे से संबंधित है और यह राजस्थान के झुंझुनू में अवस्थित है।
नेक्स्ट, भारत का सर्वाधिक स्वर्ण का उत्पादन निम्न में से किस राज्य में होता है? ए केरल में, बी कर्नाटक में, सी तमिलनाडु में, डी बिहार में। इसका सही उत्तर है विकल्प बी, भारत का सर्वाधिक स्वर्ण उत्पादन कर्नाटक में होता है। यहाँ कोलार तथा हट्टी की खानों में सर्वाधिक स्वर्ण उत्पादन होता है। कोलार आपने नाम सुना ही होगा, जिसके ऊपर हमारी केजीएफ मूवी बनी है। यह इसी खान के ऊपर बनी मूवी है। नेक्स्ट, भारत में सूती वस्त्र का प्रथम कारखाना निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित किया गया था? A Kolkata, B Mumbai, C Surat, D Varanasi. इसका सही उत्तर है विकल्प ए, कोलकाता में 1818 में प्रथम सूती वस्त्र कारखाना स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, हिंडाल्को की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? A France, B USA, C A France, B Soviet संघ, सी यूएसए, डी जर्मनी। इसका सही उत्तर है विकल्प सी यूएसए। हिंडाल्को की स्थापना यूएसए के सहयोग से की गई थी और यह उत्तर प्रदेश के रेणुकूट में अवस्थित है। यह देश में स्थित अग्रणी एल्युमिनियम उत्पादित कंपनी है। नेक्स्ट, विश्व प्रसिद्ध अंगोरा ऊन निम्नलिखित में से किससे प्राप्त किया जाता है? ए भेड़ से, बी बकरी से, सी खरगोश से, डी ऊंट से। इसका सही उत्तर है विकल्प सी अंगोरा ऊन, जो कि खरगोश से प्राप्त किया जाता है। और राजस्थान भारत का अग्रणी ऊत ऊन उत्पादक राज्य है। इस तरह विकल्प सी सत्य है। नेक्स्ट, देश का प्रथम सुपर फास्फेट संयंत्र निम्न में से कहाँ स्थापित किया गया था? इसका सही उत्तर है विकल्प सी रानीपेट। भारत में सुपर फास्फेट का प्रथम संयंत्र तमिलनाडु के रानीपेट में वर्ष 1906 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, नेपानगर निम्न में से किसके उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है? ए सीमेंट, बी दवाई, सी पेट्रो रसायन, डी अखबारी कागज। इसका सही उत्तर है विकल्प डी नेपानगर, जो कि मध्य प्रदेश में अवस्थित है। यह अखबारी कागज के लिए विश्व प्रसिद्ध है। और इसके अलावा हम होशंगाबाद की बात करें तो यह नोट छापने के कागज बनाने का सरकारी कारखाना है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत गांव को जोड़ने के लिए कितनी जनसंख्या को आधार बनाया गया है? एक, मैदानी इलाके में एक हज़ार, दो, पहाड़ी इलाकों में पाँच सौ, सी मरुस्थलीय क्षेत्रों में ढाई सौ।
इसका सही उत्तर है विकल्प डी, एक दो तीन तीनों ही कथन सत्य हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत गांव को जोड़ने के लिए मैदानी इलाकों में एक हज़ार, पहाड़ी इलाकों में पाँच सौ और मरुस्थलीय क्षेत्रों में ढाई सौ जनसंख्या को आधार बनाया गया है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय हरित मार्ग नीति कब जारी की गई थी? ए सन 2014, बी सन 2015, सी सन 2017, डी सन 2018। इसका सही उत्तर है विकल्प बी सन 2015। 19 सितंबर सन 2015 को केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा वृक्षारोपण, सौंदर्यीकरण तथा अनुरक्षण हेतु राष्ट्रीय हरित राजमार्ग नीति जारी की गई थी। इसके तहत सड़क निर्माताओं को कुल परियोजना लागत का लगभग एक प्रतिशत अंश वृक्षारोपण निधि के रूप में निर्दिष्ट करना था। नेक्स्ट है, झूम कृषि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? झूम कृषि को अन्य स्थानांतरित कृषि के नाम से भी जाना जाता है। इस तरह विकल्प भी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, गुलाबी क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ए टमाटर उत्पादन से, बी मांस उत्पादन से, सी फूल उत्पादन से, डी मसाला उत्पादन से। इसमें विकल्प बी गुलाबी क्रांति का संबंध मांस उत्पादन से है। वहीं लाल क्रांति जो कि टमाटर से संबंधित है और बादामी क्रांति जो कि मसाला उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? A Indira Gandhi, B M S Swaminathan, C Verghese Kurien, D Balwant Singh. इसका सही उत्तर है विकल्प बी एम एस स्वामीनाथन। 1960 से 70 के दशक के दौरान भारत में खाद्य फसलों के उत्पादन में वृद्धि को हरित क्रांति कहा जाता है और भारत में हरित क्रांति का जनक जो कि एम एस स्वामीनाथन है। इस तरह विकल्प बी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, टोडा जनजाति का निवास मुख्य तौर पर कहाँ माना जाता है? टोडा जनजाति का निवास मुख्य तौर पर नीलगिरी पहाड़ी में माना जाता है। नेक्स्ट, जौनसारी निम्न में से किस राज्य की जनजाति है? जौनसारी निम्न में से उत्तराखंड राज्य की जनजाति है। नेक्स्ट, निम्न में से किस प्रदेश की सीमा रेखा नेपाल के साथ सीमा साझा करती है? इसका सही उत्तर है विकल्प सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की सीमा नेपाल की सीमा से सीमा साझा करती है। नेपाल की सीमा को स्पर्श करने वाले पांच राज्य हैं। इसमें उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, सिक्किम और बिहार शामिल हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है। एक, लक्षद्वीप व मिनिकॉय नौ डिग्री चैनल से अलग होते हैं, सुमात्रा व निकोबार डंकन पास के द्वारा और तमिलनाडु व श्रीलंका ग्रेट चैनल के द्वारा अलग होते हैं। आपको बताना है कि सही उत्तर कौन सा है। इसमें विकल्प बी इसमें आपको बताना है कि कौन सुमेलित नहीं है। इसमें विकल्प बी दो और तीन दोनों ही गलत हैं, क्योंकि सुमात्रा व निकोबार ग्रैंड चैनल के द्वारा अलग होते हैं, वहीं तमिलनाडु व श्रीलंका जो कि पाक की खाड़ी के द्वारा एक दूसरों से अलग होते हैं। इस तरह विकल्प बी हमारा सुमेलित नहीं होगा। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के राज्यों का घटता हुआ क्रम है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के राज्यों का घटते हुए क्रम की बात करें तो सबसे पहले राजस्थान, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र और उसके बाद चौथे नंबर पर उत्तर प्रदेश। इस तरह विकल्प बी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य की सीमाएँ तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन के साथ सीमा साझा करती हैं? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, सिक्किम। सिक्किम हमारा राज्य है जो कि नेपाल, भूटान और चीन तीनों के साथ ही सीमा साझा करता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम होगा। इसमें सबसे पहले पीर पंजाल, उससे के बाद जास्कर, उसके बाद धौलाधर और सबसे लास्ट में शिवालिक। इस तरह विकल्प बी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पहाड़ियों का पूर्व से पश्चिम की ओर का सही क्रम है। इसमें पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम की बात करें तो सबसे पहले मैकाले पहाड़ी, उसके बाद सतपुड़ा और उसके बाद विंध्यन की पहाड़ी। इस तरह विकल्प ए हमारा सही उत्तर है। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत की निम्नलिखित पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम है। ए नीलगिरी, अन्नामलाई, इलायची पहाड़ी। इसका सही उत्तर है विकल्प ए। दक्षिणी भारत की निम्नलिखित पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिणी क्रम की बात करें तो सबसे पहले नीलगिरी, उसके बाद अन्नामलाई और सबसे लास्ट या फिर सबसे दक्षिण में इलायची की पहाड़ी अवस्थित हैं। इस तरह विकल्प ए हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित दर्रों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम होगा। इसमें सबसे पहले जोजिला दर्रा, उसके बाद बुर्जिला दर्रा, उसके बाद रोहतांग दर्रा और उसके बाद माना दर्रा। इस तरह विकल्प बी हमारा सही उत्तर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा में बाएँ से नहीं मिलती है? ए गंडक नदी, बी कोसी नदी, सी टोंस नदी, डी गोमती नदी। इसका सही उत्तर है विकल्प सी टोंस नदी। टोंस नदी गंगा में दाएँ तरफ से मिलती है। अब यदि हम गंगा में मिलने वाली नदियों की बात करें तो बाएँ तरफ से मिलने वाली नदियों में रामगंगा, घाघरा, गोमती, गंडक, कोसी और महानदी शामिल हैं। वहीं दाएँ तरफ से मिलने वाली नदियों में यमुना नदी, टोंस, सोन शामिल हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है? इनमें से तूतीकोरिन जो कि भारत के पूर्वी तट पर अवस्थित है। इसमें से बाकी ये तीनों जो कि हमारे पश्चिमी तट पर अवस्थित बंदरगाह हैं। न्यू मंगलौर जो कि कर्नाटक, कोचीन केरल और मार्मा गोवा हमारा गोवा में अवस्थित बंदरगाह है। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम होगा। इसमें सबसे पहले महानदी आएगी, महानदी के बाद गोदावरी, गोदावरी के बाद कृष्णा और उसके बाद कावेरी। इस तरह विकल्प ए हमारा सही उत्तर होगा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और सबसे अंत में कावेरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित नदियों का पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम है। निम्नलिखित नदियों का पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम, इसमें सबसे पूर्व में सोन, उसके बाद चंबल, उसके बाद बेतवा और सबसे पश्चिमी नदी जो कि लूनी राजस्थान में है। इस तरह विकल्प बी हमारा सत्य होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन राज्यों की सीमा भूटान के साथ सीमा बनाती है? इसका सही उत्तर है विकल्प ए, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल और असम। यह चार देशों की सीमा जो कि भूटान के साथ सीमा बनाती है। नेक्स्ट है, यह भारत के चार राज्य हैं जो कि नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम। नेक्स्ट है, कावेरी नदी भारत के किन राज्यों से होकर प्रभावित होती प्रवाहित होती है? ए कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, बी महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, सी कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, डी मध्य प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु। इसका सही उत्तर है विकल्प सी, कावेरी नदी कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल से होकर प्रभावित होती है। नेक्स्ट है, हिमालय पर्वत श्रृंखला की कौन सी श्रेणी सबसे दक्षिण में स्थित है? हिमालय पर्वत श्रृंखला की श्रेणी की बात करें तो सबसे पहले हमारा ट्रांस हिमालय आता है, ट्रांस हिमालय के बाद हमारा वृद्ध हिमालय आता है, वृद्ध हिमालय के बाद मध्य हिमालय और मध्य हिमालय के बाद सबसे लास्ट में शिवालिक। और यदि हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि सबसे दक्षिण में कौन सा हिमालय पर्वत श्रृंखला अवस्थित है तो यह हमारी शिवालिक हिमालय होगा। इस तरह विकल्प डी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, नेपाल हिमालय किन नदियों के बीच स्थित है? ए काली व तिस्ता के मध्य, बी सतलज व सिंधु के मध्य, सी तिस्ता व दिहांग के मध्य, डी सतलज व काली के मध्य। इसका सही उत्तर है विकल्प ए नेपाल हिमालय, जो कि हमारा काली और तिस्ता नदी के मध्य अवस्थित है। अब यदि हम पंजाब हिमालय की बात करें तो पंजाब हिमालय सिंधु व सतलज नदियों के बीच अवस्थित है। वहीं कुमायूं हिमालय सतलज व काली नदी के मध्य और असम हिमालय तिस्ता व दिहांग नदी के मध्य अवस्थित है। इस तरह हमारा टेस्ट नंबर तीन कंप्लीट होता है, जिसमें हमने 140 क्वेश्चन बहुत ही विस्तार पूर्वक कर लिए हैं। अब आप अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपने कितना स्कोर किया है। और यदि आपको हमारी लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही पीडीएफ के लिए हमारे telegram चैनल Digi Edushala को भी ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इससे आपको हमारे चैनल की जो भी अपडेट होगी वह आपको सबसे पहले प्राप्त हो पाएगी। धन्यवाद।